भारत का लोकतंत्र दुनिया में सबसे जीवंत व मजबूत लोकतंत्र है। विश्व में भारत की पहचान के लिए काम जरूरी है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोलहवें प्रवासी भारतीय सम्मेलन में अपने विचार प्रकट किए हैं। पीएम मोदी ने प्रवासी भारतीयों से कहा कि आज भारत का लोकतंत्र सबसे सफल, सबसे जीवंत है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि यहाँ से अब हम आजादी के पचहत्तरवें साल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। मेरा आग्रह है कि आजादी के आंदोलन में भाग लेने वाले प्रवासी भारतीयों की जीवन गाथा से संपूर्ण परिचय हेतु डिजिटल पोर्टल निर्मित किए जाएं। यहाँ हमारे आने वाली पीढ़ी को प्रेरित करेंगे। पीएम ने कहा कि बीते वर्ष में प्रवासी भारतीयों ने हर क्षेत्र में अपनी पहचान को मजबूत किया है। विभिन्न देशों के राज्य प्रमुख ये बताते हैं कि वहां रहने वाले प्रवासी भारतीयों ने कठिन समय में कितना बेहतरीन काम किया है। पीएम मोदी ने कहा कि आज भारत का लोकतंत्र दुनिया में उदाहरण बन गया है। उन्होंने कहा कि नई पीढ़ी आज भले ही जड़ों से दूर हो गई हो, पर नई पीढ़ी का जुड़ाव भारत से बढ़ा है। मोदी ने कहा कि इस बार कोरोना काल में भारत के लोगों ने शानदार काम किया है और ये लोग आसपास के लोगों के प्रति मददगार दिखे हैं। मोदी ने कहा कि कोरोना काल में भारत के लोगों ने शानदार काम करते हुए सेवा भाव का परिचय दिया है। दुनिया गवाह है कि जब भी भारत के सामर्थ्य को सवालिया निशानों से देखा गया है तो हर बार भारतीयों ने इसे गलत साबित किया है। जब भारत पराधीन था तो यूरोप में लोग कहते थे कि भारत आजाद नहीं हो सकेगा, लेकिन भारतीयों ने इसे गलत साबित कर दिया। जब भारत आजाद हो गया तो पश्चिम के लोग कहते थे कि इतना गरीब देश एक साथ नहीं रह पाएगा, यहाँ लोकतंत्र का प्रयोग सफल नहीं हो पाएगा, लेकिन भारत ने इसे भी गलत साबित कर दिया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत ने शांति का समय हो या संघर्ष का, भारतीयों ने डट कर मुकाबला किया है। औपनिवेशिक चुनौती से लेकर आतंकवाद तक हर मोर्चे पर भारत ने दृढ़ता से कार्य किया है। पीएम ने कहा कि देश में ही बने दो वैक्सीन के साथ भारत मानवता के हित में कार्य करने के लिए तैयार है। पीएम ने कहा कि कोविड के समय में भी कई नए टेक स्टार्टअप्स भारत से ही निकल कर आए हैं। भारत ने एक बार फिर अपने सामर्थ्य का परिचय दिया है। वहीं मोदी ने भारत निर्माण में प्रवासी भारतीयों के योगदान को याद करते हुए कहा कि आज पूरी दुनिया को अगर भारत पर इतना विश्वास है तो इसका कारण आप प्रवासी भारतीय भी हैं। पीएम ने कहा कि आप जहां भी गए आपने भारतीयता का प्रसार किया है। पीएम ने कहा कि भारत सरकार हर समय हर पल आपके साथ खड़ी है। कोरोना काल में वंदे मातरम मिशन के तहत 45 लाख भारतीयों को मदद पहुंचाई गई।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.